राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 अगस्त को लगातार 11वीं बार लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करेंगे। केजरीवाल ने उपराज्यपाल को पिछले सप्ताह लिखे पत्र में कहा कि दिल्ली सरकार के स्वतंत्रता दिवस समारोह में उनकी जगह दिल्ली की कैबिनेट मंत्री आतिशी राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगी। हालांकि उपराज्यपाल कार्यालय ने मुख्यमंत्री की ओर से ऐसा कोई पत्र मिलने की बात से इनकार किया है। भारतीय रेलवे ने महाराष्ट्र के राजनांदगांव और नागपुर रेलवे स्टेशनों के बीच से गुजरने वाली 72 ट्रेनों को रद्द कर दिया है, क्योंकि विभाग स्टेशनों के बीच तीसरा ट्रैक बिछा रहा है। दिल्ली में जलभराव के कारण पिछले 2 महीनों में लगभग 20 लोगों की मौत हो चुकी है। ये मौतें डूबने या बिजली के झटके से हुई हैं। मरने वालों में कम से कम 6 बच्चे थे, जिनकी उम्र 3 से 10 साल के बीच है। आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया 14 अगस्त को पदयात्रा के जरिए दिल्ली के लोगों से मिलेंगे। Federation of resident doctor association ने सोमवार को देश भर में विभिन्न अस्पतालों के बाहर एकत्रित होकर देशव्यापी हड़ताल की। उन्होंने कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में बलात्कार और हत्या की शिकार हुई प्रशिक्षु डॉक्टर के लिए न्याय की मांग की। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की नेता सुप्रिया सुले ने कहा कि उनके व्हाट्सएप अकाउंट को हैक करने के बाद हैकर्स ने संदेश भेजकर उनकी टीम से $400 की मांग की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को 10 वर्षों में सकल नामांकन अनुपात को वर्तमान 25% से बढ़ाकर 50% से अधिक करने का लक्ष्य रखने का निर्देश दिया। पटना में भारी बारिश के कारण बिहार विधानसभा परिसर, कई मंत्रियों के बंगले और शहर के अस्पतालों में पानी भरने की घटना सामने आई। दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय शिक्षक संघ के सदस्य अपनी मांगों को लेकर भूख हड़ताल पर बैठ गए।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र से ही हम।